दोस्तों, वैसे तो WhatsApp से location भेजना बहुत आसान है, लेकिन अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें अभी तक WhatsApp से live location या current location भेजना नहीं आता है। तो इस वीडियो में हम WhatsApp की मदद से live location या current location भेजना सीखने वाले हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो WhatsApp को ओपन कर लेना है और जिस भी कॉन्टैक्ट को आप location भेजना चाहते हैं उस पे आपने टैप कर देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप मैसेज टाइप करते हैं और यहाँ पे इस आइकन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे से कई सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। गैलरी में जाने के लिए यहाँ से आप गैलरी से फ़ोटो भेज सकते हैं, यहाँ पे कैमरा से फ़ोटो खींच के भेज सकते हैं। तो अलग-अलग ऑप्शन दिखाई पड़ते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा location वाला, तो यहाँ पे इस location वाले ऑप्शन पे आपने सिंपली से क्लिक कर देना है। और आपने अगर location का एक्सेस नहीं दे रखा है तो यहाँ पे इस टाइप का कुछ दिखाई देगा, यहाँ पे आपने कंटिन्यू कर देना है और जितनी भी ये परमिशंस मांगता है सबको आपने यहाँ पे अलाउ कर देना है। तो यहाँ पे अलाउ करने के बाद यहाँ पे सीधा ये आपको गूगल मैप में रीडायरेक्ट कर देगा। तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का आपको इसके बाद दिखाई देने लगेगा। यहाँ पे आप दो location यहाँ पे शेयर कर सकते हैं, एक तो आप अपनी live location share कर सकते हैं और दूसरी अपनी आप current location share कर सकते हैं। live location का मतलब क्या है, जैसे live location आपने सेंड कर दी तो अभी आप जैसे दिल्ली में हैं और अभी चार घंटे बाद फ्लाइट पकड़ के आप मुंबई पहुंच गए, तो वो बंदा अगर कहीं आपसे दूर है जिसको आपने location भेजी है, पहले तो उसे आपकी location दिल्ली दिखाई देगी, उसके बाद चार घंटे बाद आपकी location उसको मुंबई दिखाई देगी, क्योंकि आप मूव कर चुके हैं। ये आपकी live location है, मतलब आप जहाँ जहाँ जाओगे आपकी location उस बंदे को वहाँ वहाँ दिखाई देती रहेगी। और current location का मतलब ये है, अगर आपने अभी अपनी current location भेज दी, इसके बाद आप कहीं भी जाएं आपकी location यहीं पे दिखाई देगी जो कि अभी आपने भेजी हुई है। तो यहाँ पे जो भी location आपको भेजनी है उस पे आपने सिंपली से क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे अपनी live location इसको भेजने वाले हैं तो यहाँ पे शेयर live location वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू कर लेना है और यहाँ पे एक ऑप्शन अभी दिखाई पड़ रहा है कि कितने टाइम तक आप उस बंदे को अपनी live location दिखाना चाहते हैं। यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन है, पंद्रह मिनट, एक आवर और आठ आवर। तो यहाँ पे कोई भी आप सेलेक्ट करके यहाँ पे सेंड इसमें कर सकते हैं। यहाँ पे सेंड वाला ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पे इस टाइप से कुछ उस बंदे को ये चले जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उस बंदे को कुछ इस तरह से ये दिखाई पड़ेगा। अगर कोई बंदा आपको अपनी live location भेजता है तो यहाँ पे आपको इस टाइप का ये मैसेज दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको व्यू live location पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपको उस बंदे की live location दिखाई देने लगेगी, अगर उस बंदे ने अपनी live location आपको भेजी है तो। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं ये उस बंदे की live location है। आपको यहाँ पे टैप करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं उसका नाम भी यहाँ पे दिखाई देने लगेगा कि किसने आपको live location भेजी हुई है। यहाँ पे अगर आप इस आइकन पे क्लिक करते हैं तो अगर आप उसकी location तक पहुंचना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्या करना है, गेट डायरेक्शंस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो इससे आपका गूगल मैप खुल जाएगा। तो इस तरह से आपका कुछ यहाँ पे दिखाई देने लगेगा। यहाँ पे थोड़ा सा हम जूम इन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये वाला आइकन है वो आपकी लोकेशन है और ये वाली लोकेशन है उस बंदे की जिसने आपको अपनी लोकेशन live location भेजी हुई है। तो यहाँ पे अगर आपको उसकी लोकेशन तक पहुँचना है तो यहाँ पे डायरेक्शंस वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर देना होगा और यहाँ पे से आप उस बंदे की लोकेशन तक इस तरह से पहुँच सकते हैं। हमारी दोनों ही लोकेशन लगभग लगभग सेम है क्योंकि मैंने अपने ही मोबाइल से अपने दूसरे मोबाइल पे अपनी live location भेजी है। तो इस टाइप का अभी ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर कोई बंदा आपको live location भेजता है तो यहाँ पे आप उसे ट्रैक कर सकते हैं और उस बंदे तक पहुँच सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप WhatsApp में किसी भी बंदे की live location को ट्रैक कर सकते हैं और किसी भी बंदे को अपनी live location या करंट लोकेशन भेज सकते हैं। धन्यवाद।